अप्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कर्म योगी स्रीयोगी आदित्यनाद जी भारती जनता पार्टी के राष्ट्रे अद्यक्ष हम सब के मारदर्शक स्रिमान जेपी नडडा जी उप मुख्यमंत्री भाई केश्व पुर्षाद मौरिय जी दिनेश शर्मा जी केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी महेंत्र नराज पांडे जी उत्रपदेश भारती जनता पार्टी के अद्यक्ष स्वतंत्र देवसी जी यहां के मंत्री स्रिमान निलकन टिवारी जी देश के अरकोने से आये हुए पुझ्य संतगन और मेरे प्यारे काशी वासी और देश विजेश से इस अवसर के साक्षी बन रहे सभी स्रद्धालों सातिगन काशी के सभी बंदों के साथ बाबा विश्वनात के चर्णों में हम शीष नवावत है माता अन्पुना के चर्णन का बार बार बंदन करत है अभी मैं बाबा के साथ साथ नगर कोतवाल काल वहरव जी के दर्शन करके ही आ रहा हूँ देश वासियों के लिए उनका आशिर्वार लेकर आ रहा हूँ काशी मैं कुछ भी खास हो कुछ भी नया हो तो सबसे पहले उनसे पूछना आवशक है मैं काशी के कोतवाल के चरणों मैं भी प्रणाम करता हूँ गंगा तरंग रमनी जटा कलापं गौरी निरंतर विबूशित वामभागं नारायन प्रिय मनंग मदापहारं वारा नसी पूर्पतिम भजविश्वनाथं हम बाबा विश्वनाथ दर्बार से देश दुनिया के उनस्रद्धालू जनन के प्रणाम करताई जो अपने अपने स्थान से इस महा यग्य के साक्ची बनत होन हम आप सब कासिवासी लोगन के प्रणाम करताई जिनके सैयोग से इस शुबगड़ी आयल हो रदाए गदगद हो मन अहलादित हो आप सब लोगन के बहुत बहुत बधाई हो साथियों हमारे पुरानों में कहा गया है कि जैसे ही कोई काशी में प्रवेश करता है सारे बंदनों से मुक्त हो जाता है भगवान विश्वेस फरकाशिरवात एक अलोकिक उर्जा यहां आते ही हमारे अंतर आतमा को जागरत कर देती है और आज आज तो इस चीर चैतन्य काशी की चैतना में एक अलग ही स्पंदन है आज आदी काशी की अलोकिकता में एक अलग ही आभा है आज शास्वत बनारस के संकल्पों में एक अलग ही सामर्थ दिख रहा है हमने सास्त्रों में सुना है जब भी कोई पुन्य अवसर होता है तो सारे तिर्थ सारी देविय शक्तियां बनारस में बाबा के पास उपस्तित हो जाती है कुछ वैसा ही अनुफाव आज मुझे बाबा के दरबार में आकर हो रहा है ऐसा लग रहा है कि हमारा पूरा चेतन ब्रमान इससे जुड़ा हुआ है वैसे तो अपनी माया का विस्तार बाबा ही जाने लेकिन जहां तक हमारी मानिविय द्रस्टी जाती है विश्वनाद धाम के इस पवित्र आयोजन के इसे समय पर पूरा इस समय पूरा विश्व जुड़ा हुआ है साथियों आज भगवान शीव का पृरिय दिन सुमवार है आज विक्रम संवत दोहजार अठतर मार्ग शिष्ष्षुकल पक्ष दसमी तिथी एक नया इतिहास रत रही है और हमारा सोभाग्य है कि हम इस तिथी के साक्षी बन रहे है आज विश्वनाध्धाम अकल्पनियग अनन्त उर्जा से भरा हुआ है उसका वैभाव विस्तार ले रहा है इसकी विशेस्था आसमान छू रही है यहां आसपास जो अनेक प्राचिन मंदिर लुप्त हो गए थे उन्हें भी पुनस्थापित किया जा चुका है बाबा अपने भक्तों की सद्यों की सेवा से पसंद हुए है इसलिए उन्होंने आज के दिन का हमें आशिर्वात दिया है अज जा चिता आशिर्वात इन झाल झाल